हाई फ्रेंड्स आज हम पान के पोधे के बारे में चर्चा करेंगे पान एक उस्न कटिवंधियों पोधा है तथा इसके पैदावार के लिए अनुकुल परिष्थितियां अबस्यक है इसकी जो बड़ावार होता है यह ठंडे चायादर बातावर्वन में अच्छी होती है इसमें कृत्री मंडप के अंदर उगाया जाता है जिसको बूल चाल भासा में हम लोग बरजा कहते हैं यदि नौमी कम हो तो तीन चैट दिन अंतर में अलकी सिचाई करने पड़ती है गर्मी में रोज सिचाई की जरूरत होती है पान की खेती बरजा बना कर की जाती है क्योंकि यह एक लतादार पत्ती की खेती है यह खेती एप्रिल में मिट्टी को पलट कर घुरभुरी बनाया जाता है यह दरसल काली मिट्टी में अच्छी होती है फिर भी मिट्टी कोई फरक नहीं पड़ता है, किसी प्रकार के मिट्टी में ये उपता है, कि बल ध्यान रखने की ज़रूरत है, इस पोधों के पास पानी जमाना रहें, पान की खेती आम तोर पे हमारे भारत गर्ष में सभी जगे में इस खेती को करा जाता है, जैसे करनाटा, गराष्थान, पूरीशा, तामिलनेडू में ये अच्छी होती है, इसमें बहुत अच्छी तत्व पाये जाते हैं, जैसे इसमें आप हस्परस पाएंगे, केल्शियम, पोटासियम, कपर, जींक, शरकरा, इत्यादी, भारत बर्ष में कम से कम सो से पान सो किस्म के पान पाये जाते हैं, ज देशबरी, मीठा, और कलकटिया, कानपूरी, और बंगला, इस तरीके की कई प्रकार की ये पाये जाते हैं, और पान के जो पत्ते होते हैं, ये काफी फाइदे मंद होता है हमारे शरीर के लिए, जैसे पान खाने से होने बले अधभूत फाइदे हैं, जैसे खासी है, शरीर के दुलगंद है, घाओ है, मुह के छाले हैं, और कील मुहां से अगर होता है, इविन कैंसर में भी पान के पत्ते को ब्यभार किया जाता है, तो ये तो ही खेती की बात, इसको सो प्लैंट के लिए भी आप गमले में लगा सकते हैं, जैसे मैंने ये य जहान रखना होगा, इसके पास बहुत ज़्यादा पानी नहीं होना चाहिए, और इसको चायदा जगे में रखना बहुत जरूरी है, इसका मतलब ये नहीं कि इसको धूप की जरूरत नहीं है, धूप की तो जरूरत है, लेकिन डारेक्ट धूप की इसकी जरूरत नहीं है, तो इस तरीके से आप इसको गंबले में रख सकते हैं लेकिन घर के अंदर नहीं है घर के बाहर रख सकते हैं गंबले में ये देखने के लिए काफी अच्छा है जरुवत पढ़ने पर इससे पत्ते ले करके भी आप चबा सकते हैं तो यह काफी फाइदेमन्द है आप इसको गंबले में घर में लगा सकते हैं थैंक यू दोस्तो